प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाई लेटस खबरे सबसे पहले रहा तो आम चनाव 2019 के पहले नई आयोडिया के बसाने का काम शुरू हो जाएगा इस काम का ठेका भी योगी आदितिनाद की सरकार ने दे दिया है लंदन की कंसल्टेंट एजिंसी प्राइस वाड़र हाउस को पर प्राइविट लिमिटेड इस काम को अंजाम दे रही है प्रोजेक्ट को नवे आयोडिया नाम दिया गया है दार्मिक नगरी आयोडिया में भले ही भाजपार राम मंदिर के निर्माण के संकर को पूरा नकर पा रही हो लेकिन वो आयोडिया में एक नए आयोडिया के निर्माण की बुनियाद जल्द ही डालने जा रही है इसके लिए योगी आधितिनात की सरकार बड़ी शिद्दत के साथ काम कर रही है नई योजना के तहट पुराने शहर आयोध्या के बगल लंदन की शहर के तरज पर मौडल आयोध्या का विस्तार होगा इसके लिए कारे तेजी से शुरू हो चुका है लंदन की एजिंसी ने आयोध्या को नया स्वरूप देने के लिए प्रोजेक्ट तयार कर लिया है इस प्रोजेक्ट को परिटन विभागने भी स्विकार कर लिया है आयोध्या के विस्तारी क्रण को स्वरूप देने के लिए शासन को पत्र भी भेजा जा चुका है इसलिए जरूरी है नई आयोधिया रामनगरी आयोधिया के विस्तारी करण वसौंदरी करण को लेकर उतर प्रदेश की योगी सरकारद्वारा नई योजना बनाए गई है पुरानी दामिक नगरी आयोधिया में सेगड़ों वर्षों पुरानी इमारतों और दारमिक मंदिरों के होने और पतली सज़कों के कारण कोई नया बदलाव नहीं हो सकता है इसलिए पुरानी आयोधिया का विस्तार कर नई आयोधिया बनाने का काम किया जाना है नई आयोधिया में देश विदेश से आने वाले परेटकों की आवशकता के अनुरूप होने वाले सभी कारे को किया जाएगा उतर प्रदेश शासन के परेटन विभाग ने नई आयोधिया बनाने का ठेका लंदन के कंसल्ट एंट एजिंसी प्राइस वाटर हाउस को पर प्राइविट लिमिटेड को दिया है उसकी प्रगित रिपोर्ट भी शासन को भेज दी गई है शासन धेजा गया रिपोर्ट चल्द शुरू होगा कारे फैसा बात के जिला अधिकारिया निलकुमार के अनुसार कंसल्ट एंट एजिंसी प्राइस वाटर हाउस को पर प्राइविट लिमिटेड द्वारा बनाई गई रिपोर्ट मिल गई है इसे शासन के सामने प्रस्तुत करने के लिए समय मांगा गया है इस कारे योजना के लिए कंसल्ट एंट एजिंसी पी डब्यूसी एजिंसी के साथ परेटन विभाग और आयोडिया फजाबाद विकास पराधी करण अभी मन्थन कर रहे हैं कहां बने की नवे आयोडिया लखने गोरग पूर हाईवे पर सर्य नदी के तच पर करीब चार किमी के इलाके में मांचा बरहे टक शेत्र हैं यहां नवे आयोडिया के लिए भूमी को चिन्हित करने कारी आयोडिया फजाबाद विकास पराधी करण को सौंबा गया है फजाबाद विकास पराधी करण के अभियनता मनोज मिश्र के अनुसार यह इलाका डूप क्षेत्र से मुक्त है बारिश का पानी रोखने के लिए कुछ बांध बनाये जाने की जरूरत होगी इस इलाके में नवे आयोडिया के रूप में नए शहर को बसाया जाएगा यहां आधुनिक शहर की सभी सुविधाय होगी प्राधी करन यहां भूमी को अधिग्रहित करने का कारे में जुटा है